गुड मॉर्णिंग एवरीवर्ण! कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्त होंगे. चलिए, आज की रीडिंग देखते हैं, हम देली एंजल गाइडेंस, यानि कि देखते हैं कि एंजल गाइडेंस में क्या है ऐसा, यानि कि क्या कुछ एंजल साब से कहना चाहते हैं जो कि आपके लिए ज़रूरी है ओके सो फोकस कीजिए आपके करेंट सेटिशन के लिए गाइडेंस क्या है करेंट सेटिशन के लिए क्या गाइडेंस देना चाहेंगे ओके बॉटम आफ देक शिक्स ओफ राफेल यहाँ पर दिख रहा है कि आप बहुत जल्दी किसी अपनी पुराने दोस्त से मिल सकते हो या अपने कोई अगर आप सिंगल हो तो आपकी लाइफ में कोई न्यू परसन एंटर कर सकता है और अगर आप अपने एक्स का इंतजार कर रहे हो तो आपके एक्स आ सकते है ठीक एंजल गाइडेंस में फर्स्ट कार्ड यही बता रहा है है relationship related relationship से related जो प्रापलम है वो सॉल्फ हो ते विर दिख रही है प्रापलश भी काड बता रहे है कि सॉल्फ हो जाएगी वह सुट्येशन नहीं जू भी प्रापलम है यह सालव हो जाएग बस पेशिंग्स रखो ठीक पेशिंग्स rob आप देखो दीरे दीरे करके बहुत सारी चीजे जो है ना सॉल्फ हो जाएंगी आपकी लाइफ में ओके चलिए अधर काड देख लेते हैं तो पहला काड आया है यहां पे मुझे लगता है कि बहुत सारे लोग यहां पे ओनलाइन ज्यादा काम करते हैं जैसे कि डिजितल मार्केटिंग से रिलेटेड हो सकते हुआ और बहुत सारे लोग अभी स्टुडेंट है जिनकी एज बहुत कम है अभी ज्यादा एज है नहीं five of Gabriel and ace of Ariel का काड ठीक है ठीक है तो यहां की energy क्या बताती है यहां की energy मुझे बता रही है कि आपके जो पाउर्शन है पेज आफ माईकल के एनरजी पेज आप माईकल के एनरजी यहां पे अंगी बता रही रही है कि देखो आप दोलों के बीच में लव लाइफ के रिकार्डिंग आया है CARD तो यहां पे दिख रहा है कि Online आप लोगों की चैटिंग हुई होगी आपके पार्टनर से या फिर ओनलाइन आप किसी को डेट कर रहे हो अभी फिलहाल ठीक यहाँ पर ऐसा दिख रहा है जिसे कि आपके उपर कोई नजर रखा हुआ है आपके जो पार्टनर है आपके उपर नजर बनाए हुए हैं आपको स्टॉक करते हुए दिख रहे हैं मुझे दिखता है जिसे कि आप भी कहीं न कहीं जानते हो ठीक है लव लाइफ के रिगार्डिंग ही काड आया है आज ओके सो मुझे यहां पर दिख रहा है कि आपके लिए ठीक है आपके लिए यहां पर आपके पार्टनर के दिल में बेचायनी भी हो रही है ख्यान यहां पर दिख रहा है कि अगर आज कोई आपको document sign करना है तो बहुत अच्छे तरीके से आप उसको read करेंगे और उसके बाद से करेंगे बिना reading किये आपको किसी document पर साइन नहीं करना है ओकी सो ध्यान रखना है आपको ठीक साथ ही साथ ऐसा देख रहा है जैसे कि आपकी लाइफ में कोई नया बड़ा opportunity आ रहा है कोई बगध बड़ा opportunity आ रहा है आपकी लाइफ में जो कि आपको accept करना है जो कि बहुत ही अच्छा रहेगा आपका मुझे आप यह दिख रहा है कि बहुत ही अच्छा रहेगा आपका यह जो भी है जो opportunity आ रही है या जो को हैं तो नई जॉब लग सकती है कहीं घूमने जा सकते हो आप या काम के वज़े से जा सकते हो ट्रेवल करते हुए मुझे आप दिख रहे हो तो मुझे कई न कई वो चीज़े दिख रहे हैं आपकी लाइफ में आपकी लाइफ में लव लाइफ में भी दिख रहा है कि बहुत अच्छी से सुरुआत होने वाली है एंजिल काइडेंस बता रही है कि आपकी लाइफ में positivity आने वाली है थोड़ा सा आप negative हो मुझे लग यह problem solve हो जाएगी आप tension नहीं लो यह जो भी problem है ना यह solve हो जाएगी problem को solve होने में ज्यादा time नहीं लगेगा ठीक और यहां पर यह भी दिख रहा है जिसे कि आपको patience रखना चाहिए ठीक है आपको patience रखना चाहिए क्योंकि आपके आसपास देखो मैं कहूं तो मुझे लगता है कि आपकी life में already बहुत सारे drama चल रहा है मतलब कि कोई किसी के against है कोई लडाई कर रहा है arguments हो रहे हैं यहां पर ऐसा कुछ दिख रहा है अगर आप इस problem से जूझ रहे हो तो आप अपने आपको वहां से निकालो ठीक है वहां पर ज्यादा time waste करने के जरूत नहीं है और आपके सामने बहुत ही अच्छा एक जो मौका आ रहा है ठीक है उसका फायदा उठाने का time है अभी आप बहुत lucky हो यह जो lucky day है आज कर डे भी बहुत lucky है आपके लिए क्योंकि आज है जो नई opportunity मिलने वाली है यह आपको money बनाएगा time and support ठीक है हर तरीके से आपको आपकी life में abundance, prosperity, happiness आने वाला है आपके job में promotion हो सकती है आपकी ठीक आज कुछ good news भी मिल सकता है आपको life's related, love life's related, personal life's related तो बहुत सारी चीज़े तो बहुत सारी चीज़े मुझे यहाँ पर दिख रही है और मुझे लगता है कि आप कुछ चीज़े ऐसी भी सोच रहे हो जिसको सोचने की जरूरत ही नहीं है जिसके बारे में सोचना जरूरी ही नहीं है आप कुछ उन चीज़ों के बारे में भी सोचते हुए दिख रहे हो जो कि आपका mind बहुत ज़दा disturb कर रहा है, mind में बहुत सारी चीज़े ऐसी ला रहा है तो यहां पर काड के द्वरा कहा जा रहा है कि आप उन सारी चीज़ों पर ध्यान नहीं दो उन सारी बातों पर ध्यान नहीं दो ठीके थोड़ा सा अपने आपको निगेटीव से पॉजिटीव करो आपको गुसा आजकल जधा आता होगा थोड़ा सा गुसी पे कंट्रोल करो फीक गुसे पे कंट्रोल करो ऑधर जो समय के लिए आप उसको छोड़ जवाल उसके जवाब मैं आपको देती हूं एंजल्स के द्वारा ठीके चलिए मन में कोई भी एक प्रश्न पूछिए लागातार आपको उस प्रश्न को अपने मन में दोहराते रहना है और तब हमें एंसर मिलेगा झाल टाल ओए रहने वागातार आपको याद ब्रश्न को ब्रश्न को अपने है और स्वार प्रश्न उसुलिए और प्रश्न दो कार्ड आगए मेरे पास ओके दोनों कार्ड ही लेना पड़ेगा क्योंकि दो कार्ड आए हैं तो दोनों कार्ड लेना बनता है चलिए दीखते ही क्या कहा जा रहा है एज गाइडेंस के रूप में और आपके कुश्ण का एंसर helpful people देखो आप जिस सेजिशन में फसे हुए हो यानि की डियो डिसीजन नहीं ले पा रहे हो और इस सेजिशन में फसे हुए हो मां कोई न कोई आपकी help करने के लिए आएगा ठीक और आपको भी दुसरों की help करनी चाहिए यही तो दुनियादारी है ना कि हम जिस problem में फसे हु तो ही गौड भी आपकी help करेगा ठीक है वह नहीं करेगा यह real facts अगर आप किसी के लिए करते हो तो आपके लिए कोई ना कोई जरूर करेगा वह person करे ना करे कोई ना कोई जरूर करेगा ठीक है छलिए weight कहाँ जा रहे है आपके question का answer है वेट तो अभी आपको वेट करना होगा आपके कुशिन का एंसर का ठीक सो आज यह एंजल मैसेज श्रीप आपको दे रही है ठीक है और उसके बाद यह डिसीजन अपना सुनाएंगी तो आज आपके कुशिन का एंसर आपको नहीं मिलेगा सो यह है आज की रीडिंग आपकी रीडिंग आई होप रीडिंग आपके साथ राजनेट की होगी चनल को सब्सक्राइब कीजएगा वीडियो को लाइक कीजएगा बाबाई